Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे Chapter 10, जिसका नाम क्या है, Algebraic Expressions. उसका कौन सा topic, terms of an expressions. सबसे पहले तो algebraic expressions होते क्या हैं ये हम प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं। साथ ही में हमने क्या देखा था कि एक्सप्रेशंस फॉर्म कैसे होते हैं, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले जाके आपको वो वीडियो देखनी है, क्योंकि अगर आपको algebraic expressions या एक्सप्रेशंस का मतलब ही नहीं समझ आएगा तो आपको टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन क्या होता है ये कैसे समझ आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको वो वीडियो देखनी है, वो वीडियो समझ में आए तो आपको क्या करना है, उस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर करना है, एंड then फिर आना है इस टॉपिक पर जिसका नाम क्या है, टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन, ठीक है। अब अगर हम बात करें टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन की, तो ये एक्सप्रेशन का ही पार्ट है, मतलब जो algebraic एक्सप्रेशन रहता है ना उसी का पार्ट है। कैसे? The different parts of the algebraic expression separated by the sign plus or minus are called the terms of an expression. बोला जा रहा है कि जो algebraic expression रहते हैं ना, उनके जो डिफरेंट अलग-अलग पार्ट्स रहते हैं जो कि प्लस और माइनस के साइन से सेपरेटेड होते हैं, प्लस और माइनस के साइन से क्या होते हैं, सेपरेटेड होते हैं, are called the terms of an expression. वो कैसे? जैसे कि ये कोई algebraic एक्सप्रेशन देके रखा हुआ है, ठीक है, आया समझ में। तो इसमें हम टर्म्स किसे बोलेंगे, algebraic एक्सप्रेशन ये कैसे समझ पा रहे हैं हम, क्योंकि हमें दिख रहा है कि इसमें वेरिएबल्स भी हैं एंड कांस्टेंट्स भी हैं, ठीक है। वेरिएबल्स एंड कांस्टेंट का कॉम्बिनेशन है जो कि फंडामेंटल ऑपरेशन से जुड़ा हुआ है, कनेक्टेड है। फंडामेंटल ऑपरेशन क्या होगा, प्लस हो गया, ठीक है। यहाँ पे तो ये हमें दिख रहा है कि क्या देके रखा है, algebraic एक्सप्रेशन, लेकिन इसमें टर्म्स क्या होंगे, ये जो टू एक्स स्क्वायर है ना, ये एक टर्म हो गया, एंड ये जो फोर एक्स वाई है ये दूसरा टर्म हो गया। आया समझ में? मतलब क्या बोला जा रहा है, द डिफरेंट पार्ट्स, जो अलग अलग पार्ट्स रहते हैं algebraic एक्सप्रेशन के, जिसको कौन सेपरेट करता है, या तो प्लस का साइन या तो माइनस का साइन, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन। आप देख, देख पा रहे होंगे कि इन दोनों टर्म्स को किसने सेपरेट किया हुआ है, इस प्लस के साइन ने सेपरेट किया हुआ है। मतलब टर्म्स की बात करें तो एक टर्म क्या है इस algebraic expression में टू एक्स स्क्वायर एंड दूसरा टर्म क्या है फोर एक्स वाई, ठीक है। इतना आया समझ में। अब देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दे के रखे हैं। एग्जाम्पल्स क्या है, five minus three x plus four x square y is an algebraic expression. अब ये जो दे के रखा हुआ है ये क्या है, ये algebraic expression है consisting of three terms. And इसमें कितने टर्म्स दिख रहे हैं हमें, थ्री टर्म्स दिख रहे हैं। कैसे, <clears throat> एक टर्म क्या हो गया फाइव, दूसरा टर्म क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स एंड दूसरा तीसरा टर्म क्या हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है। तीन टर्म्स यहाँ पर देके रखे हुए हैं जिनको किसने सेपरेट किया हुआ है, माइनस एंड प्लस के साइन ने सेपरेट किया हुआ है, ठीक है। आया समझ में। जैसे कि यहाँ पे नाम भी देके रखे हैं, consisting of three terms namely five minus three x and four x square y, ठीक है। इतना आ गया समझ में। ये जो माइनस का साइन है ये भी हम इंक्लूड करेंगे जब हम टर्म्स की बात करते हैं, ठीक है। एंड रही बात प्लस के साइन की, तो प्लस का साइन शो करना ज़रूरी नहीं है। अगर हम कोई साइन नहीं लगा रहे तो हम यही मानेंगे कि वो क्या है, पॉजिटिव फॉर्म में है, ठीक है। इतना हमें पता है। तो ये जो है ये तीन टर्म्स इस एक्सप्रेशन में हमें दिख रहे हैं, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, seven x square minus five x y plus y square z minus eight. अब इसमें कितने टर्म्स दिख रहे हैं, सेवन एक्स स्क्वायर एक टर्म हो गया, माइनस फाइव एक्स वाई दूसरा टर्म, वाई स्क्वायर जेड तीसरा टर्म एंड माइनस एट हो जाएगा चौथा टर्म। मतलब यहाँ पर इस algebraic expression में हमें चार टर्म्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो क्या देके रखा है, ये एक algebraic expression है कंसिस्टिंग ऑफ फोर टर्म्स। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कितने टर्म्स हैं, फोर टर्म्स हैं। नेमली क्या नाम है उनके, seven x square minus five x y and y square z and minus eight, जो कि मैंने जस्ट अभी आपको बताया है, ठीक है। आगे समझ में आया है तो आप नोट डाउन कर लीजिए इस पूरी डेफिनेशन को एंड एग्जाम्पल्स को भी, ठीक है। कर लिया आपने नोट डाउन। अब टर्म्स की बात कर ली, अब हम क्या करेंगे, फैक्टर्स जानेंगे कि टर्म्स में फैक्टर्स हम किसे बोलते हैं, ठीक है। Factors of a term, each term of an algebraic expression consist of a product of constant and variables. हर एक टर्म में जो भी algebraic expression रहता है ना, उसके जो भी टर्म्स रहते हैं, हर एक टर्म में हम क्या देखेंगे, कि कांस्टेंट्स भी रहते हैं एंड वेरिएबल्स भी रहते हैं। एंड किस फॉर्म में रहते हैं? प्रोडक्ट फॉर्म में, मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। A constant factor is called numerical factor. जो उसमें कांस्टेंट फैक्टर रहता है उसे हम क्या बोलते हैं? न्यूमेरिकल फैक्टर भी बोलते हैं। अब ये मत पूछना कांस्टेंट फैक्टर क्या रहते हैं, क्योंकि कांस्टेंट का मतलब आपको मैंने बहुत अच्छे से इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में समझाया था, ठीक है। While a variable factor is known as literal factor, और वेरिएबल फैक्टर को हम क्या बोलते हैं? लिटरल फैक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। आया समझ में? एग्जाम्पल देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें एग्जाम्पल की, तो एक algebraic expression लेते हैं हम, four x square plus five x y minus eight, ठीक है। इतना आया समझ में? ये एक एक्सप्रेशन दे के रखा है। अगर इसमें हम बात करें टर्म्स की, तो हमें कितने टर्म्स दिख रहे हैं? हमें दिख रहे हैं इसमें थ्री टर्म्स। कितने टर्म्स दिख रहे हैं हमें? हमें दिख रहे हैं यहाँ पे थ्री टर्म्स। कौन कौन से हैं थ्री टर्म्स? एक हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, दूसरा हो जाएगा फाइव एक्स वाई एंड तीसरा क्या हो जाएगा माइनस एट, ठीक है। इतना आया समझ में? इनमें भी अगर हम बात करें किसकी, ये क्या हो गया, ये क्या हो गए, ये हो गए हमारे टर्म्स। ये क्या लिखे हैं हमने? टर्म्स लिखे हैं, ठीक है। ये क्या है? ये है algebraic expression. ये क्या है? Algebraic expression है जो यहाँ पर मैंने दे के रखा हुआ है। ये सब क्या हो गए? ये सब अलग अलग टर्म्स हैं जिसकी डेफिनेशन जस्ट अभी हमने पढ़ी है। अब अगर हम बात करें फैक्टर्स की, तो इनमें फैक्टर्स क्या होंगे? फैक्टर्स क्या हो जाएंगे? सबसे पहला फैक्टर क्या होगा? फोर, ठीक है। एंड एक्स स्क्वायर मतलब क्या होता है? एक्स को हमने एक्स से मल्टीप्लाई किया है, तो हम क्या कर रहे हैं? सेपरेट कर रहे हैं, स्प्लिट कर रहे हैं, टुकड़ों में बांट रहे हैं। इस फोर एक्स स्क्वायर को हम क्या कर रहे हैं? टुकड़ों में बांट रहे हैं। तो यही क्या हो जाएगा? Four x square factor of a term, मतलब इस टर्म के ये फैक्टर्स हमारे निकल जाएंगे, ठीक है। आया समझ में? तो ये हमने क्या किए हैं? ये हमने फैक्टर्स निकाले हैं, ठीक है। इतना आया समझ में? अब नेक्स्ट की बात करें अगर हम, तो क्या दे के रखा है, फाइव एक्स वाई दे के रखा हुआ है, ठीक है, जिसमें हमें दिख रहा है अगर हम फाइव एक्स वाई क्या है, टर्म है, अगर हम फाइव एक्स वाई को क्या करें, स्प्लिट करें, डिवाइड करें, सेपरेट करें, तो हमें दिखेगा फाइव एक्स एंड वाई, मतलब five multiply by x multiply by y हुआ है, तभी हमारा आंसर फाइव एक्स वाई आया है। मतलब बेसिकली हुआ क्या है, कांस्टेंट एंड वेरिएबल्स का प्रोडक्ट हुआ है, मल्टीप्लिकेशन हुआ है। तो वही देके रखा हुआ था, product of constants and variables, ठीक है। Then अगर हम बात करें माइनस एट की, तो माइनस एट तो सिंगल एक कांस्टेंट है, तो उसे सेपरेट करने की ज़रूरत नहीं, वो स्प्लिट होगा ही नहीं, डिवाइड होगा ही नहीं, ठीक है। सिर्फ ये दोनों टर्म्स डिवाइड हो रहे थे तो हमने इन्हें डिवाइड किया, तो फैक्टर्स निकल के आ गए हैं कि फोर एक्स स्क्वायर के क्या क्या फैक्टर्स हैं एंड फाइव एक्स वाई के क्या क्या फैक्टर्स हैं, ठीक है। इतना आया समझ में। अब डेफिनेशन को देखो, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। Each term of an expression, each term of an expression consist of a product of constants and variables. मतलब उनमें क्या रहते हैं, product of constants and variables. Constants भी हमें दिख जाएंगे, वेरिएबल्स भी दिख जाएंगे, एंड इनका क्या रहता है, प्रोडक्ट रहता है, मतलब मल्टीप्लिकेशन रहता है, तब जाके क्या बन जाता है, टर्म्स बन जाता है, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप नोट डाउन कर लीजिए, एंड साथ ही में ये जो एग्जाम्पल समझाया उसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? और वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है। देखिए यहाँ पर और एग्जांपल्स दे के रखे हैं एंड चार्ट फॉर्म में दे के रखा है, मतलब ट्री फॉर्म में दे के रखा है। बेसिकली क्या है, four x square minus three x y, ये हमें क्या दिख रहा है, ये हमें एक्सप्रेशन दिख रहा है, ठीक है, आया समझ में। फिर उसके बाद ये जो algebraic expression है इसको टर्म्स में स्प्लिट किया गया है। टर्म्स में तो हमें दिख रहे हैं दो टर्म्स, एक क्या हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर एंड दूसरा क्या हो जाएगा माइनस थ्री एक्स वाई। तो अगर हम टर्म्स की बात करें तो हमें क्या मिल गया, four x square and minus three x y, ठीक है, इतना आया समझ में। अब टर्म्स मिल गए, अब हमें क्या करना है, इन टर्म्स को फैक्टर्स में डिवाइड करना है, मतलब हमें देखना है कि इन इस टर्म में कितने फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो जब हम स्प्लिट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, फोर एक्स एंड एक्स, मतलब जब हमने four multiply by x multiply by x किया है तब जाके हमारा आंसर क्या आया है, फोर एक्स स्क्वायर आया है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है, माइनस थ्री एक्स वाई, ठीक है। इसे भी हम क्या करेंगे, स्प्लिट करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो माइनस थ्री यहाँ पर आ जाएगा, उसके बाद एक्स है, उसके बाद वाई है। जब हम माइनस थ्री को एक्स एंड वाई से मल्टीप्लाई करते हैं तब जाके आंसर क्या आता है, माइनस थ्री एक्स वाई आता है, ठीक है। इतना आ गया समझ में।
तो ये क्या निकल गए, इन टर्म्स के फैक्टर्स निकल गए हैं, ठीक है। आगे समझ में, ये तो था सबसे पहला एग्जाम्पल। अब दूसरा एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, क्या दे के रखा है, फाइव एक्स वाई प्लस टेन, ठीक है। इसे भी सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्प्लिट करेंगे टर्म्स फॉर्म में। हमें दिख रहे हैं यहाँ पे दो टर्म्स हैं, एक तो फाइव एक्स वाई और एक तो टेन, ठीक है। दोनों को ही डिवाइड कर दिया फाइव एक्स वाई एंड टेन। फिर उसके बाद हमें क्या दिख रहा है कि हम क्या करेंगे, अब ये जो टर्म्स मिले हैं ना उनके फैक्टर्स निकालेंगे। तो फाइव एक्स वाई के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, फाइव एक्स एंड वाई, अलग अलग करके हमने लिख दिया है, जिसमें अगर हम फाइव को मल्टीप्लाई करते हैं एक्स एंड फिर मल्टीप्लाई करते हैं वाई से, तो आंसर क्या आएगा, फाइव एक्स वाई आएगा। इसलिए फैक्टर्स क्या क्या निकल रहे हैं, फाइव एक्स एंड वाई निकल रहे हैं, ठीक है। और रही बात टेन की, तो टेन को आगे हम डिवाइड कर ही नहीं सकते, एक सिंगल कांस्टेंट हमें दे के रखा हुआ है जिसको हम डिवाइड कर ही नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसे क्या बन जाता है, ऐसे हमारा चार्ट बन जाता है, ठीक है। जब हमें क्वेश्चन में पूछा जाए कि हमें टर्म्स एंड फैक्टर्स फाइंड करने हैं तो हम इस फॉर्म में उसे फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हमें देके रखा हुआ है ट्राई दीज. ट्राई दीज क्या बोल रहा है, ट्राई दीज का क्वेश्चन फर्स्ट क्या है, What are the terms in the following expressions? Show how the terms are formed. Draw a tree diagram for each expression. क्या बोला जा रहा है कि हमें बताना है इनमें से ये जो algebraic expression हमें दे के रखे हैं ना, उनमें से टर्म्स क्या हैं, और साथ में हमें बताना है कि टर्म्स फॉर्म कैसे हो रहे हैं, शो करना है, ठीक है। और उसके लिए हमें करना क्या होगा, ट्री डायग्राम ड्रॉ करना होगा। जस्ट जो अभी हमने देखा था ना, ये जो डायग्राम देखा था इसे हम ट्री डायग्राम बोलते हैं, ये ड्रॉ करके हमें बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें एक्सप्रेशन की, ठीक है, तो सबसे पहला एक्सप्रेशन हम क्या ले रहे हैं, सबसे पहला एक्सप्रेशन हम ले रहे हैं eight y plus three x square, ठीक है। यहाँ पर हम ले लेंगे eight y plus three x square, ठीक है। इतना आया समझ में। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे टर्म्स में डिवाइड करेंगे, ठीक है। कितने टर्म्स दिख रहे हैं हमें, हमें अच्छे से दिख रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो ही टर्म्स हैं, एक तो एट वाई और एक तो थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे एट वाई एंड यहाँ पर हम लिख देंगे थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में। ये हमने क्या लिख दिए हैं, ये हमने लिख दिए हैं टर्म्स, अब ये टर्म्स फॉर्म कैसे हुए, कैसे फॉर्म हुए? जब हमने इन्हें फैक्टर्स में डिवाइड कर दिया एंड मल्टीप्लाई किया, मतलब ये जो फैक्टर्स हैं इनके एट और वाई, उनको जब हमने प्रोडक्ट कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, तब जाके हमें टर्म्स मिले हैं, तो हमें वो भी शो करना होगा, ठीक है। वो भी हम क्या करेंगे यहाँ पर शो कर देंगे, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पर एट वाई है तो एट यहाँ पे आएगा, वाई यहाँ पे आएगा। हमने क्या किया, स्प्लिट किया है। जब एट को वाई से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, प्रोडक्ट कर देंगे, तब जाके हमें ये टर्म मिल जाएगा एट वाई, ठीक है। ऐसे ही थ्री एक्स स्क्वायर के लिए थ्री यहाँ पर लिख देंगे, एक्स यहाँ पर लिख देंगे एंड दूसरा एक्स यहाँ पर लिख देंगे। जब three multiply by x multiply by x करेंगे तब जाके हमें कौन सा टर्म मिल जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में? <clears throat> तो यहाँ पर ये जो हमने स्प्लिट किए हैं ये क्या है, ये इस टर्म के फैक्टर्स हैं, ठीक है। इतना आ गया समझ में? तो ऐसे क्या बन जाता है, ट्री डायग्राम बन जाता है। तो ये सबसे पहले एक्सप्रेशन के लिए हमने ट्री डायग्राम बनाया है, तो आप सबसे पहले इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या देके रखा है हमें। अगर हम बात करें किसकी, एक्सप्रेशंस की, तो हमें देके रखा हुआ है seven M N minus four, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो स्प्लिट करेंगे, इस algebraic expression को स्प्लिट करेंगे और देखेंगे इनमें कितने टर्म्स हैं। कितने टर्म्स दिख रहे हैं, कितने टर्म्स दिख रहे हैं यहाँ पर सिर्फ दो ही टर्म्स हैं, एक क्या है सेवन एम एन और एक क्या है माइनस फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सेवन एम एन एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फोर है, ठीक है। ये क्या लिखे हमने, टर्म्स लिखे हैं, ठीक है। अब हमें बताना ये टर्म्स फॉर्म कैसे हुए, तो कैसे फॉर्म हुए, जब हमने फैक्टर्स का प्रोडक्ट किया तब जाके ये टर्म्स मिले होंगे। तो हमें क्या करना होगा, इनके फैक्टर्स को, मतलब ये इस टर्म को स्प्लिट करके लिखना होगा फैक्टर्स फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम सेवन एम एन के फैक्टर्स निकाल रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, सेवन एम एंड एन मिल रहा है। जब हम सेवन को एम से एंड then N से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब seven multiply by m multiply by n करेंगे, तब जाके हमें क्या मिल जाएगा, सेवन एम एन मिल जाएगा, ठीक है। एंड रही बात माइनस फोर की, तो उसे स्प्लिट करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि सिंगल टर्म दिया हुआ है माइनस फोर, मतलब कांस्टेंट ही दे के रखा है, यहाँ पर वेरिएबल्स नहीं है, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, ये हमने टर्म्स को फैक्टर्स फॉर्म में भी डिवाइड करके शो कर दिया है। तो ये क्या बन गया, ये हमारा ट्री डायग्राम बन गया इस algebraic expression के लिए। तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या दे के रखा है, नेक्स्ट हमें एक्सप्रेशन दे के रखा हुआ है टू एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है, ये एक्सप्रेशन दे के रखा हुआ है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें टर्म्स की, तो हमें सिर्फ एक ही टर्म दिख रहा है, वो क्या है, टू एक्स स्क्वायर वाई, क्योंकि इसके अलावा अगर और कोई टर्म होता तो प्लस माइनस का बीच में साइन होता तो हम समझ जाते कि एक से ज़्यादा टर्म दे के रखे हुए हैं। जैसे कि हमें दिख रहा है एक ही टर्म दे के रखा है, तो इस एक टर्म को ही हम डिवाइड करेंगे फैक्टर्स में, ठीक है। यहाँ पर एक ही टर्म है, अब हम क्या करेंगे, ये टर्म कैसे फॉर्म हुआ है उसे शो कर देंगे फैक्टर्स फॉर्म में, ठीक है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं टू एक्स स्क्वायर वाई के फैक्टर्स क्या निकलेंगे, two x x and y. जब हम two multiply by x multiply by x multiply by y कर देंगे तब हमारा आंसर क्या आ जाएगा, टू एक्स स्क्वायर वाई आ जाएगा, ठीक है। आया समझ में? तो ये क्या बन गया, ट्री डायग्राम बन गया किसके लिए, इस algebraic expression के लिए, जो कि क्या है, टू एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है। आ गया समझ में? आया है तो आप इसे भी नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्या देके रखा है, नेक्स्ट हमसे बोला जा रहा है write three expressions each having four terms. हमें क्या करना है, कोई भी तीन ऐसे एक्सप्रेशंस लिखने हैं जिसमें हमें फोर टर्म्स मिल जाएं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्या बन सकता है, two x square y minus sorry four x square y minus two x y plus six y square minus eight, ठीक है। आया समझ में? ये एक क्या बन गया, एक्सप्रेशन बन गया जिसमें हमें फोर टर्म्स देखने को मिल रहे हैं। कैसे, एक टर्म क्या हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर वाई, दूसरा टर्म हो जाएगा माइनस टू एक्स वाई, तीसरा टर्म हो जाएगा सिक्स वाई स्क्वायर एंड चौथा टर्म क्या हो जाएगा माइनस एट हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड देख लेते हैं, सेकंड और क्या बना सकते हैं हम, Four y square plus eight x y plus three y z minus z, ठीक है। यहाँ पर भी क्या बनाया हमने, एक algebraic expression बनाया जिसमें हमें फोर टर्म्स मिल रहे हैं। कैसे, एक टर्म क्या हो जाएगा फाइव वाई स्क्वायर, दूसरा हो जाएगा एट एक्स वाई, तीसरा हो जाएगा थ्री वाई जेड एंड चौथा क्या हो जाएगा माइनस जेड, ठीक है। आ गया समझ में। अब हम तीसरा algebraic expression भी देख लेते हैं। Six x y square, nine x square, three y square minus three y square plus y. तो हमें क्या दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ पर भी हमें फोर टर्म्स दिख रहे हैं। एक टर्म क्या हो जाएगा सिक्स एक्स वाई स्क्वायर, दूसरा टर्म हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर, तीसरा टर्म हो जाएगा minus three y square and चौथा टर्म क्या हो जाएगा वाई हो जाएगा, ठीक है। ये हमें क्या मिल गए, तीन एक्सप्रेशंस मिल गए जिसमें हमने देखा कि चार चार टर्म्स देके रखे हुए हैं, ठीक है। आ गया समझ में। ऐसे आप मन से कोई और भी एक्सप्रेशंस बना सकते हो, आप जो मर्जी चाहो वो बना सकते हो, लेकिन उसमें कितने टर्म्स होने चाहिए, चार टर्म्स होने चाहिए हैं, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आया है कि टर्म्स क्या होते हैं, terms of an expression and terms में जो फैक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है, एंड ट्री डायग्राम हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है एंड देन फिर जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.